आज हम बात करेंगे कि होम्योपैथिक मेडिसिन किस तरह से आपके बालों को झड़ने से रोक सकती है और बालों को रीग्रो करने में मदद कर सकती है। आजकल लगभग सभी उम्र के लोग हेयर फॉल की समस्या से जूझ रहे हैं। बाल झड़ना और नए बाल का उगना एक नॉर्मल प्रोसेस है। झड़ने के बाद अगर बाल नहीं उगे या फिर उगे हुए बाल पतले हों, कमज़ोर हों, बार बार टूट रहे हों, तो इससे गंजापन हो सकता है। हेयर फॉल के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे stress, dandruff, genetic problem, fungal infection, anaemia या किसी भी तरह की डिफिशियंसी जैसे प्रोटीन या विटामिन का शरीर में कमी हो जाना। अगर आप हार्मोनल इम्बैलेंस से या लंबी बीमारी से ग्रसित हों तो भी आपको हेयर फॉल की समस्या हो सकती है। अब हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो इसमें बहुत ही कारगर साबित होती हैं। फर्स्ट मेडिसिन हमारा एसिड फ्लोर, एसिड फ्लोर 30। अगर आपको किसी लंबी बीमारी जैसे टाइफाइड के बाद बाल गिरने की समस्या हो रही हो, कमज़ोरी महसूस हो रही हो, तो इस दवा को 30 पावर में 2 बूंद 3 बार लेने से फ़ायदा होगा। नेक्स्ट मेडिसिन हमारा कैलकेरिया का। जिन लोगों को सर में पसीना होता हो और साथ में खुजली भी हो तो उसको ये 30 पावर में 2 बूंद 3 बार लेनी चाहिए। नेक्स्ट मेडिसिन हमारा विनका माइनर। जिन लोगों को डैंड्रफ की वजह से हेयर फॉल होता हो उन्हें यह दवा 2 बूंद 3 बार लेनी चाहिए। कुछ दिन लेने से यह प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है हमारा ग्रेफाइटिस। अगर किसी लेडी को पीसीओडी है, थायराइड है, किसी भी तरह का हार्मोनल इम्बैलेंस है, साथ में डैंड्रफ भी है, तो ग्रेफाइटिस 30 2 बूंद 3 बार लेनी चाहिए। इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। आफ्टर डिलीवरी अगर किसी का हेयर फॉल हो रहा है तो कैलकेरिया का 30 पावर में और पल्सटीला 30 पावर में लेने से हेयर फॉल रुक जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है हमारा फॉस्फोरस। अगर यंग पीपल में हेयर फॉलिंग हो रहा है, नए उम्र के लोगों में अगर बाल झड़ने की समस्या है, साथ में गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी है, तो ऐसे कंडीशन में फॉस्फोरस 200 पावर में 2 बूंद सुबह लेना है। कुछ दिन लेने से इस समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है हमारा लाइको। लाइको 30 पावर में 2-2 बूंद 3 बार लेनी चाहिए। ये हमारे बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है। ये आपके बालों को झड़ने से रोकेगी भी और साथ में प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग, जो समय से पहले जो सफ़ेद बाल हो जाते हैं, उसको भी ये ठीक करती है। अगर आपको कोलेस्ट्रॉल हो या फिर थायराइड हो, किसी भी तरह के न्यूट्रिशन की कमी हो गई हो, जैसे मिनरल्स और विटामिन्स की कमी हो गई हो बॉडी में, और फिर आपकी इम्यूनिटी वीक हो गई हो, इन सारे कंडीशन में भी हेयर फॉल हो सकते हैं और आपके हेयर ड्राई और डबल हेड हो जाते हैं। अगर ये सारे कंडीशन हो आपको तो फिर आपको लेना है एवेना सटाइवा क्यू 10-10 बूंद आधा कप पानी में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम। कुछ दिन लेने से यह कंडीशन आपका ठीक हो जाएगा।
और आपको जिस भी चीज़ की डिफिशियंसी है वो सब ठीक हो जाएगी। मेडिसिन हमारा वेस्बाडेन वेस्बाडेन थर्टी दो बूंद तीन बार लेना चाहिए। यह हमारे बालों को काला बनाए रखती है, उसके ब्लैक कलर को मेंटेन करके रखती है और हेयर फॉलिंग को रोकती है, साथ में रीग्रो करने में हेल्प करती है।